स्वागत है आपका BUDDHA SCIENCE ACADEMY में। आज हम लोग देखेंगे चुंबक यानी कि मैग्नेट के अगले पार्ट को। अगले पार्ट में हम लोग सीखने जा रहे हैं, अगर एक समान चुंबक क्षेत्र में अगर किसी आवेश को थीटा कोण से गति कराया जाए तो उसकी गति किस प्रकार की होगी। तो आज हमारा जो फोकस होगा, मुख्य फोकस कि एक समान चुंबक क्षेत्र लेंगे और एक समान चुंबक क्षेत्र में हम किसी आवेश की गति को देखेंगे कि उसकी आवेश की गति किस प्रकार होती है। तो जब हम एक समान चुंबक क्षेत्र को देखेंगे तब यहाँ पे हमारे सारी बात क्लियर, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगी। अर्थात हमारा जो आज का पॉइंट होगा वो हमारा पॉइंट होगा एक समान चुंबक क्षेत्र में, एक समान चुंबक क्षेत्र में किसी आवेश को या किसी आवेश की कोण पर गति। आज हम लोग देखने वाले एक समान चुंबक क्षेत्र में किसी आवेश की किसी कोण पर गति। अगर मैं किसी कोण पर गति की बात करूं तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक नया बोर्ड लेते हैं, नया पेज लेते हैं और नए पेज में हम अपने एक समान चुंबक क्षेत्र को सबसे पहले देखना चाहेंगे कि एक समान जो चुंबक क्षेत्र होगा अपना, वो एक समान चुंबक क्षेत्र किस प्रकार होगा। अर्थात हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक एक समान चुंबक क्षेत्र एज्यूम करते हैं और इसे हम बी के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। इस चुंबक क्षेत्र को हमने बी के द्वारा क्या करा, रिप्रेजेंट किया। अब हम इसी, इसी में किसी आवेश को, क्यू आवेश को हम इस वाले बिंदु में अर्थात चुंबक क्षेत्र के साथ हम क्या करने जाएंगे, थीटा कोण से, कितना कोण से, थीटा कोण से इसको हम गति करवाएंगे। थीटा कोण से क्या करेंगे, ही वेग से गति करवाएंगे। अर्थात मैंने ये कहा कि इस आवेश की जो गति होगी चुंबक क्षेत्र के साथ, ये जो कोण बनाएगी वो गति होगी थीटा कोण से। कितने कोण से, थीटा कोण से। तो हमें क्या करना होगा, इस आवेश की जो गति भी है, इस आवेश की गति भी का दो कंपोनेंट, कंपोनेंट में यानी कि दो घटकों में इसे वियोजित करना पड़ेगा। अर्थात दोनों घटकों में इसके वेग को देखना पड़ेगा कि इसके वेग जो है वो किस बी एक्सिस में कितना है, इसकी अभिलंबत कितना है। तो हम सबसे पहले अभिलंबत घटक के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम मान लेंगे कि चुंबक क्षेत्र का जो अभिलंबत घटक है ये वाला है।
और हम इस भी वेग का, और हम इस भी वेग का क्या करेंगे, घटक तोड़ेंगे। तो हम जानते हैं घटक तोड़ने के लिए पिछले क्लास में हम लोगों ने सीखा इसके घटक को तोड़ने के लिए कि अगर यहाँ का बना कोण थीटा है, जिस एक्सिस के साथ ये कोण थीटा बनाती है उस एक्सिस में हम लिखते हैं भी कॉस थीटा, और जिस एक्सिस के साथ ये कोण नहीं बनाती है अर्थात इसके अपोजिट में हम यहाँ पे लेते हैं भी साइन थीटा, क्या लेते हैं भी साइन थीटा। अर्थात ये जो भी साइन थीटा है और ये भी कॉस थीटा है, इन दोनों का अपना अलग अलग काम होगा। अर्थात भी साइन थीटा के कारण ये जो हमारा आवेश है इसमें वृत्ताकार गति करेगी, अर्थात इस पे अभिकेंद्रीय बल लगेगा, क्योंकि हम जानते हैं कि जब कोई आवेश चुंबक क्षेत्र के अभिलंबवत अगर गति करती है तो उसकी गति वृत्ताकार गति होती है। किस प्रकार गति होती है? वृत्ताकार गति होती है। पिछले अध्याय में हमने सीखा था इस बात को कि एक समान चुंबक क्षेत्र था, इस प्रकार से एक समान क्या था, चुंबक क्षेत्र था, और इस एक समान चुंबक क्षेत्र में हमने किसी आवेश को, आवेश क्यू को भी वेग से क्या करवाया, गति करवाया। और जैसे गति करवाया तो मैंने देखा कि जहां जहां आवेश की हमने गति देखी उस गति का जो गति पर यानी कि चुंबक क्षेत्र के कारण जो बल लग रहा था किसी एक मुख्य केंद्र की ओर लग रहा था, यानी इसी कारण यहाँ पे लगा था अभिकेंद्रीय बल। कौन सा बल? अभिकेंद्रीय बल, जिसके कारण आपकी जो आवेश की गति थी वो वृत्ताकार हो गई थी। अब आपकी जो आवेश की गति थी वो कैसा हुई थी? वृत्ताकार हुई थी। तो भाई ये भी भी साइन थीटा इस चुंबक क्षेत्र के अभिलंबत है, अर्थात आपका जो चुंबक क्षेत्र, अगर मैं यहां से देखूं अपने आंखों से कि इस चुंबक क्षेत्र यानी कि हमसे क्या कर रहा है, दूर जा रहा है, तो हमसे अगर दूर जाएगा तो हम उसको किस तरह से क्रॉस में रिप्रेजेंट करके दिखाएंगे, किसमें? क्रॉस में रिप्रेजेंट करके दिखाएंगे। अगर चुंबक क्षेत्र दूर जा रहा है हमसे तब अगर यहां से क्रॉस में दिखा दिए इसको तो भाई हमसे चुंबक क्षेत्र दूर जा रहा है, अर्थात ये जो चुंबक क्षेत्र बी है वो भी साइन थीटा जो उसके अभिलंबत क्या कर रही है, गति कर रही है। अगर अभिलंबत गति कर रही है तो वहां पे भी इसकी जो गति होगी वो वृत्ताकार होगी, अर्थात भी साइन थीटा के कारण ये जो आवेश यहाँ पे अभी गति करेगी वो वृत्ताकार करेगी, और ये भी साइन थीटा के कारण जो आवेश गति करेगी वो चुंबकीय क्षेत्र की ओर आवेश को ले जाने का प्रयास करेगी। अर्थात आपका जो आवेश है, अर्थात आपका जो आवेश इस प्रकार अगर गति करती है गोल गोल भी साइन थीटा के कारण, तो भी कॉस थीटा के कारण वो आवेश आगे बढ़ने का काम करेगी, अर्थात एक स्प्रिंग की भांति इसकी जो गति है देखने को मिलेगी। अर्थात किस प्रकार आप देख सकते हो इसकी गति को, तो आप देखो इसकी गति को हम कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं।
भी साइन थीटा के कारण जो इसकी गति देखने को मिलेगी, भी साइन थीटा के कारण जो इसकी गति देखने को मिलेगी कुछ इस प्रकार होगी, अर्थात उसको क्या करेगा, गोल करेगा। अगर मैं इसी चीज को मैं इस तरह से कर दूं, अर्थात बी को अंदर कर दूं, तो वो चीज इस प्रकार से दिखेगा कि भी साइन थीटा के कारण जो गति दिखा है, गोलाकार जरूर दिखा है, वो इस प्रकार से है। मैंने इसको टू डी में देखा, अर्थात सीधे सामने से देखा तो गोल दिखा, और जब इस तरह से देखा जाए तो इस प्रकार से दिखेगा, एक चूड़ी की बात ही। और ये भी कॉस थीटा क्या करेगा, इसको आगे ले जाने का प्रयास करेगी कुछ इस तरह से, और इसकी गति लगातार इस तरह से देखने को मिलेगी। इस प्रकार से क्या करेगी, लगातार देखने को मिलती रहेगी। और इस प्रकार की जो गति होगी, इस प्रकार की गति को हम कहते हैं कुंडलिनी गति। इस प्रकार की गति को क्या बोलते हैं, कुंडलिनी गति का नाम देते हैं। अर्थात हमने यहां से क्या क्या सीखा, ये जो भी कॉस थीटा था, भी कॉस थीटा, ये भी कॉस थीटा इस आवेश को चुंबक क्षेत्र की दिशा में, चुंबक क्षेत्र की दिशा में गति करवाया, गति करवाया, और ये भी साइन थीटा इसको वृत्तीय गति प्रदान करवाया। भी साइन थीटा क्या किया, ये इसको जो है वृत्तीय गति क्या करवाया, प्रदान करवाया। कौन सी भाई, भी साइन थीटा वृत्तीय गति में घुमाया इसको। तो हमने यहां पर देखा कि इस प्रकार की जब गति हुई तो हम इस प्रकार की गति को कौन सी गति कहेंगे, कुंडलिनी गति। कौन सी गति कहेंगे, कुंडलिनी गति। हमें यहाँ पे क्या करना होता है, हमें यहाँ पे एक अंतराल निकालना होता है। यहां से अगर सपोज करिए कि यहां से अगर ये आवेश कुछ इस प्रकार से चलते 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 जब यहां पहुंचता है तो इसके कारण एक चक्कर होता है। ये वाली जो दूरी होती है वो कितना चक्कर का होता है, एक चक्कर का होता है। और इस एक चक्कर को हम कहते हैं चूड़ी अंतराल, चूड़ी अंतराल।
इसे क्या कहते हैं भाई? चूड़ी अंतराल। और चूड़ी अंतराल को हम इंग्लिश में पिच बोलते हैं, I T H, पिच। चूड़ी अंतराल को हम क्या बोलते हैं? पिच बोलते हैं। अर्थात ये क्या होता है पिच, इसके द्वारा एक चक्कर पूरा करने में जो यहाँ पे अंतराल मिलता है उसी को हम बोलते हैं चूड़ी अंतराल। इसके सूत्र को भी हम परिभाषित करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये देखेंगे कि इस आवेश का वेग कितना है। तो इस आवेश के वेग को देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इसे मिटाना पड़ेगा। तो आते हैं इस आवेश के वेग को हम क्या करते हैं, देखते हैं इस आवेश का वेग एक्चुअल में है क्या। तो आएंगे आज बात करेंगे, फोकस करेंगे किस बात पे कि आवेश का वेग होगा, अर्थात आवेश का जो वेग है ये वृत्ताकार किस वजह से हुआ, अभिकेंद्रीय बल के कारण। तो हम यहाँ पे लिखेंगे आवेश का वेग होगा। अगर हम यहां से आवेश के वेग की बात करें तो हमारा जो आवेश का वेग है यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये क्या एक केंद्र की ओर बल लगेगा, और केंद्र की ओर जब जब बल लगेगा तो यहाँ पे अभिकेंद्रीय बल आएगा। अर्थात हम यहां से कहेंगे कि एम भी स्क्वायर बटे आर बराबर होगा आवेश पे लगे बल के क्यू ई बी के। और यहां पर जो बल लगने वाला है वो परपेंडिकुलर वाला बल लगेगा, अर्थात मैं यहाँ पे परपेंडिकुलर दिखाऊंगा। क्यों दिखाऊंगा? क्योंकि हम जो यहाँ पे बात एज्यूम कर रहे हैं, जो वेग देख रहे हैं भी साइन थीटा के कारण देख रहे हैं। अब भी साइन थीटा चुंबकीय क्षेत्र के क्या है, अभिलंबत है, अर्थात 90 डिग्री के कोण पे है। तो 90 डिग्री को मैंने दिखाने के लिए यहाँ पे अभिलंबत लगाया। अर्थात अगर मैं यहाँ से भी परपेंडिकुलर के मान की व्याख्या करूं तो अगर देखा जाए तो यहाँ से भी परपेंडिकुलर आपस में क्या करेंगे, कट जाएंगे, यानी ये भी परपेंडिकुलर और एक भी परपेंडिकुलर कट जाएगा और आपके पास बचेगा एम भी परपेंडिकुलर अब बटे कितना आर बराबर हो जाएगा क्यू बी के, बराबर किसके हो जाएगा, क्यू बी के। अगर मैं यहां से भी परपेंडिकुलर के मान की व्याख्या करूं तो भी परपेंडिकुलर का जो मान होगा, आप यहीं रहने दो इसको, तो ये आ जाएगा क्यू बी और ये आर बटे में है तो उधर भेजेंगे तो क्या होगा, गुना में, और बटा में क्या हो जाएगा भाई एम। यानी कि भी परपेंडिकुलर का जो फॉर्मूला अपने पास बनने वाला है उसका फॉर्मूला आ जाएगा क्यू बी आर बटे एम। अर्थात आपका जो आवेश का वेग होगा इसके अभिलंबत वो हो जाएगा क्यू बी आर बटे एम, क्यू बी आर बटे एम। अगर भी साइन थीटा की यानी कि भी परपेंडिकुलर की बात करूं तो भी परपेंडिकुलर का जो वेग है वो कितना है, साइन थीटा है। अगर मैं यहां से आगे बढ़ूं, अगर मैं यहां से त्रिज्या की व्याख्या करूं कि किस त्रिज्या के पथ पे यह गतिशील है, तो त्रिज्या होगी, मैं यहां पे लिखता हूं त्रिज्या, त्रिज्या, त्रिज्या।
त्रिज्या होगी। अब हम यहां से क्या करते हैं कि ये किस त्रिज्या के पथ पर ये गतिशील है, हम त्रिज्या की बात करेंगे, त्रिज्या की पुष्टि करेंगे कि कितने त्रिज्या के पथ पे ये रोटेट कर रही है। तो हम इस वाले आर का मान यहां से निकाल सकते हैं कि अगर मैं इसको समीकरण का नाम एक बोल दूं तो मैं समीकरण एक की सहायता से आर का वैल्यू निकाल सकता हूं। अगर मैं आर की वैल्यू की बात करूं तो आर बराबर हमें क्या मिलेगा, आर बराबर हो जाएगा, आर को ये रहने दीजिए, ये दोनों टर्म गुना में है तो और ये बराबर में तो भी परपेंडिकुलर बटा हो जाएगा ये क्यू बी, भी परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा क्यू बी अपॉन क्या हो जाएगा भाई, और ये एम अपॉन में है तो ये एम इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा एम। जहां करके हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि भी परपेंडिकुलर का जो मान है वो भी साइन थीटा के बराबर है, भी साइन थीटा के क्या है बराबर है। अगर भी परपेंडिकुलर की बात करूं तो, तो ये हो जाएगा भी साइन थीटा। तो मैं इस वाले मान का, इस वाले मान को मैं क्या करता हूं, भी परपेंडिकुलर के जगह पे पुट करता हूं। तो भी परपेंडिकुलर के जगह पे अगर पुट करते हो तो यहां से जो आपका आर का वैल्यू दिखेगा, आर का वैल्यू क्या करेगा दिखेगा, वो आर का वैल्यू हो जाएगा आर बराबर भी परपेंडिकुलर का मान रखिए हो जाएगा भी साइन थीटा इंटू में एम और बटा में क्या हो जाएगा क्यू बी, और ये हमारा यहां से क्या देगा कि त्रिज्या का, अर्थात आपका जो आवेश है वो किस वाले पथ पे गति कर रही है, आर बराबर भी sine theta into M upon Q B पे। अगर हम आगे की बात करें, अगर हम आगे की बात करें तो हम आगे क्या कर सकते हैं, आप चाहो तो पहले आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर हम इसके आगे की बात करें तो आगे की बात में हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम पिच के लिए फॉर्मूला लिखेंगे। किसके लिए, पिच के लिए। तो पिच के लिए आपको सबसे पहले आना होगा इसके आवर्तकाल में। तो आवर्तकाल हम सबसे पहले निकालने का प्रयास करेंगे। तो आते हैं दूसरे स्लाइड में और हम आवर्तकाल की बात करते हैं। अगर हम यहां से अगली पॉइंट आवर्तकाल की बात करें, आवर्तकाल, आवर्तकाल को हम क्या से रिप्रेजेंट करते हैं, टी से। अगर मैं आवर्तकाल की बात करूं तो आवर्तकाल में मैं क्या लिख सकता हूं, इसके द्वारा एक चक्कर पूरा करने में लगा आ, लगा समय। तो इसके द्वारा जो चक्कर लगाया गया, सपोज करो इस वाले बिंदु को आप ए कहा और इस वाले बिंदु को आपने क्या कहा, बी कहा, तो इसने चक्कर यहां से शुरू करा, ए से इस प्रकार जाते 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 ये बी पर इसका क्या हुआ, एक चक्कर पूरा होता है। तो एक चक्कर जो पूरा होता है लगाने में लगा समय, अर्थात एक चक्कर लगाने का मतलब ये हुआ कि एक वृत्त के वो पूरी परिधि पे चक्कर लगा रहा है। अर्थात मैं यहाँ पे लिख सकता हूं आवर्तकाल के लिए टी बराबर टू पाई आर, एक चक्कर लगाने में लगा समय। अर्थात यहां से या तो आप ये कर लो या तो आप एक काम और कर सकते हो, अब नाइन्थ क्लास की मदद से इसे क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो। कौन सा सूत्र लगा के, पिछले क्लास में बताया था, चाल बराबर दूरी बटे समय से। अगर आप ये वाले सूत्र का प्रयोग करते हो आसानी से बन जाएगा। तो यहां से हम समय अगर निकालना चाहे तो समय हमारा क्या हो जाएगा, समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी बटे क्या, चाल। अगर मैं यहां से देखूं तो इसकी दूरी कितनी हुई भाई, हमने अभी जस्ट देखा कि अगर कोई कण या तो आवेश इस प्रकार गति कर रही थी, इसमें इसमें चूड़ी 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 की तरह गति कर रही थी, किंतु इस आवेश की गति एक्चुअल में है कैसा, वृत्ताकार। अगर ये वृत्ताकार यहीं से आवेश चलना शुरू किया तो यहां से चलते चलते जब यहां आएगा तो इसकी परिधि पे चलेगा, टू पाई किस पे चलेगा, आर पे चलेगा। और हमें टू पाई आर जानते हैं कि वृत्त की क्या होती है, परिधि होती है, अर्थात इसके द्वारा जो चली गई दूरी होगी ये हमारा दूरी हो जाएगा, और ये दूरी कितनी हो जाएगी, टू पाई आर. अर्थात मैं समय को क्या लिखूं, टी, टी बराबर इसकी दूरी को मैं क्या लिखूंगा, two pi R, two pi क्या आर, तो यहां पे हो जाएगा टू पाई आर, ओहो टू पाई आर बटे चाल, चाल इसकी जो थी वो भी परपेंडिकुलर में लिखूंगा, क्योंकि यहाँ पे जो वृत्ताकार गति हो पा रही थी, यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो वृत्ताकार गति हो रही थी वो किसके कारण हो पा रही थी, भी साइन थीटा के कारण। तो इसकी जो वेग होगा वो भी परपेंडिकुलर होगा, और भी परपेंडिकुलर का मान कितना है, भी साइन थीटा, और भी साइन थीटा का मान अगर मैं यहाँ पे पुट करूं तो टी का जो वैल्यू आएगा टी बराबर टू पाई आर अपॉन क्या हो जाएगा, भी साइन थीटा, साइन थीटा। या तो मैं यहां से भी परपेंडिकुलर का डायरेक्ट वैल्यू पुट कर सकता हूं, तो भी परपेंडिकुलर का आप डायरेक्ट वैल्यू पुट कर सकते हो यहां से भी। देखिए भी परपेंडिकुलर का जो मान है क्यू बी आर बटे क्या है, एम है, तो आप इसके मान को भी रख सकते हो क्यू बी आर अब बटे क्या हो जाएगा, एम। यहाँ पे अगर मेन लाइन की बात करी जाए तो यहाँ पे जो मेन लाइन होगा ये वाला होगा, इस लाइन को हम क्या सा लाइन बोलेंगे, मेन लाइन बोलेंगे। अगर आप यहां से देखो जरा तो यहां से आप क्या कर सकते हो, एम को ऊपर भेज सकते हो, तो यहां से जो आवर्तकाल हमारा आएगा टी का मान, वो टी का मान आ जाएगा टू पाई एम आर बटे कितना, क्यू बी आर बटे कितना, क्यू बी आर। अगर मैं यहां से बात करूं कि कुछ कट रहे हैं तो यहां से आर से आर कैंसिल हो रहा है, तो आपके पास जो टी का मान आएगा वो आ जाएगा टू पाई एम अब बटे कितना, क्यू बी, और ये हमारा हो जाएगा क्या, फॉर्मूला किसका, आवर्त काल के लिए, काल के लिए, आवर्त काल के लिए। अगर आप लिखना चाहो तो जल्दी से लिखिए।
चलिए आते हैं अगले स्लाइड पे, और अगले स्लाइड पे हम लोग सीखेंगे आवृत्ति निकालने के लिए। क्या चीज निकालने, आवृत्ति निकालने के लिए। तो आते हैं, बात करते हैं आवृत्ति के ऊपर। किस पे? आवृत्ति के ऊपर। हमारा जो अगला होगा पॉइंट आवृत्ति। आवृत्ति को हम एफ से रिप्रेजेंट करते हैं और आवृत्ति का जो मान होता है वो हमारे आवर्त आवर्त काल का वो व्युत्क्रम होता है, अर्थात एफ का मान जो होता है वन बटे टी के क्या होता है, इक्वल होता है। अर्थात एफ को हम लिख सकते हैं वन बटे टी। टी का वैल्यू हमने अभी जस्ट निकाला है कि टी का मान टू पाई एम अपॉन कितना होता है, क्यू बी। तो हम रखते हैं इसके मान को, टी का मान क्या रखना है हमें, two pi M upon Q B, two pi M upon Q B, two pi M अब बटा में कितना, क्यू बी। अगर मैं यहाँ पे मेन लाइन की बात करूं, यहाँ पे मैं मेन लाइन की बात करूं तो ये वाला जो लाइन है हमारा व्हाइट वाला वो मेन लाइन है, तो क्यूबी कहाँ जाएगा, ऊपर। क्यूबी कहाँ चला आएगा, ऊपर। तो एफ का जो यहाँ पे वैल्यू आएगा वो वैल्यू आ जाएगा आपके पास क्यूबी अब बटे कितना, टू पाई एम, और यहां से हमारी क्या निकल जाएगी, आवृत्ति। क्या निकलेगी, आवृत्ति। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ रही होगी बात। अगर मैं यहां से आगे की बात करूं, इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूं भाई, और एक ही हमारा सारा काम हो जाए। अब मैं यहां से आवृत्ति की बात कर रहा हूं। अब आवृत्ति के बाद मुझे निकालना है चूड़ी अंतराल। क्या निकालना है, चूड़ी अंतराल। तो हम चूड़ी अंतराल की बात करेंगे और हमारा जो मुख्य फोकस अब होगा वो चूड़ी के अंतराल के ऊपर होगा। तो हम लोग बात करेंगे किसकी, पिच की। किसकी बात करेंगे, पिच की। एक काम करता हूं, नया स्लाइड ही लेता हूं। हमारा जो अगला पॉइंट है ये मोस्ट वीवीआई है, आपको थोड़ा सा आराम से देखना है, जिसको बोलते हैं चूड़ी अंतराल। चूड़ी अंतराल यानी इसको बोलते हैं पिच। आखिर ये पिच होता क्या है, आखिर ये पिच क्या होता है, हम उसकी बात करेंगे, उसकी चर्चा करेंगे कि ये पिच होता क्या है। तो हम आते हैं पहले अपने थ्योरी वाले पेज पे कि एक्चुअल में पिच होता क्या है। तो मैं ये कह सकता हूं, पिच मैं उसे कहता हूं जब आवेश के द्वारा एक चक्कर, जब आवेश के द्वारा एक चक्कर चुंबक क्षेत्र की दिशा में लगती है, अर्थात तय की गई दूरी, किसी आवेश के द्वारा चुंबक क्षेत्र की दिशा में एक चक्कर में तय की गई दूरी को ही हम क्या कहते हैं, पिच कहते हैं। तय की गई दूरी को हम क्या कहते हैं, पिच कहते हैं। हम इस पिच के मान को, अर्थात इसके द्वारा जो चली गई दूरी हुई वो कितनी हुई, यहां से वो चला, ऐसे चलते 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 बिंदु बी पर गया, अर्थात वो चुंबक क्षेत्र की दिशा में गति करी है। तो अगर मैं यहां से पिच के लिए बात करूं तो मैं यहाँ पे लिख भी सकता हूं।
आवेश का चुंबक क्षेत्र की दिशा में, चुंबक क्षेत्र की दिशा में एक चक्कर तय करने में। तय की गई दूरी को लिखते हैं। एक चक्कर में, एक चक्कर में तय की गई दूरी, चक्कर में, चक्कर में तय की गई दूरी, चक्कर में तय की गई दूरी की चूड़ी अंतराल कहलाती है, चूड़ी अंतराल कहलाती है। चक्कर में तय की गई दूरी ही क्या कहलाती है, चूड़ी अंतराल कहलाती है। जहां मैं इस फॉर्मूले का सहारा ले सकता हूं, चाल बराबर दूरी बटे समय। अगर मैं बात करूं दूरी की, तो दूरी का मान हो जाएगा अपना दूरी बराबर, मुझे दूरी निकालनी है तो दूरी बराबर होगा चाल गुने समय, चाल गुने क्या, समय। तो यहां से मैं दूरी को पिच कहूं, क्योंकि ये दूरी ही निकालनी है मुझे, तो हमारा जो पिच होगा, पिच को मैं पी से रिप्रेजेंट करूंगा, पी बराबर होगा, और इस दिशा में जो आपका, आपके द्वारा चली गई दूरी है, इस दिशा में यानी चली गई जो चाल है, वो चाल कितनी है देखो तो इस वाले में बी कॉस थीटा कितना है, बी कॉस थीटा। तो हमारा जो वेग होगा वो कितना हो जाएगा, बी कॉस थीटा, अर्थात इस वाले पॉइंट में हमारा आएगा बी कॉस थीटा, अर्थात ये चुंबक क्षेत्र की दिशा में चली गई दूरी है, इसलिए बी कॉस थीटा अगुने समय, समय को मैं क्या कहूंगा, टी। अगर मैं टी की बात करूं तो टी के मान को मैंने पहले ही निकाला है, हमारा जो टी का मान है वो कितना होता है, टू पाई एम। हमारा जो टी का मान होता है टू पाई एम अपॉन कितना होता है, Q B, two pi M upon Q B. अगर मैं इसके मान को रखूं, टी का मान टू पाई एम अपॉन कितना, क्यू बी, तो भी कॉस थीटा गुने हो जाएगी टू पाई एम अपॉन कितना, क्यू बी, कितना होगा कॉस थीटा गुना कितना हो जाएगा टू पाई एम अपॉन कितना, क्यू बी। अगर मैं यहां से बात करूं तो सजा कर लिखना चाहूं तो आपका जो पिच का मान होगा P equals to two pi Two pi B M cos theta अब बटे कितना बी। और आपका जो यहाँ पे पिच के लिए सूत्र आएगा वो आ जाएगा पिच के लिए सूत्र, हर चूड़ी अंतराल का जो सूत्र आएगा वो सूत्र आ जाएगा two pi B M cos theta upon कितना क्यू बी। आई होप आपको समझ में आई होगी। मैं अगर चाहूं तो यहां से हम क्या कर सकते हैं, इस पिच के लिए एक दूसरा फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, ला सकते हैं। कैसे लाएंगे वो थोड़ा सा फोकस करना है, बस दो मिनट की और क्लास है। अगर मैं त्रिज्या की बात करूं, हमने त्रिज्या का मान कहाँ पे निकाला है, आर का जो वैल्यू निकाला है हमने, आर का वैल्यू क्या निकला है, आर बराबर V sine theta M upon Q B, V sine theta upon Q B, M Q B. तो आर के इस वैल्यू को मैं वहां लिखता हूं वी साइन थीटा, लीजिए एक बार, क्या है हमारा आर का value, V sine theta M upon Q B, R बराबर V sine theta M upon Q B, ये हमारा मान आया था। अगर मैं इधर देखूं इसको सजा कर अगर लिखना चाहूं तो मैं सजा के इसे क्या लिख सकता हूं, वी साइन थीटा को अर्थात मैं इस प्रकार इसको लिख सकता हूं V M sine theta upon Q B. अगर मैं यहां से बात करूं साइन थीटा की, साइन थीटा को इधर ला सकता हूं क्या? अगर मैं साइन थीटा को इधर ले आऊं तो आर बटा क्या हो जाएगा, साइन थीटा, अब बराबर क्या बचा वी एम, अब बटा कितना। अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देते हो इस बात पे, जरा सा, ज्यादा नहीं, जरा जरा सा दीजिए ध्यान, अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान देते हो तो यहाँ पे V M upon Q B, N upon Q B, और यहाँ भी आपका है V M upon Q B, focus करिएगा एम अपॉन क्यू बी। क्या मैं V M upon Q B का मान यहां से इसमें रख सकता हूं? अगर मैं यहां से इसमें रख दूं तो पिच का जो मान आएगा P बराबर, P का जो मान आएगा आपका क्या आ जाएगा पिच के लिए, टू पाई, टू पाई और V M upon Q B को क्या लिख सकता हूं, R upon sine theta, R upon sine theta. तो यहां पे लिखता हूं आर अपॉन साइन थीटा, बाद में कर लूंगा, और यहां हो जाएगा कॉस थीटा, अब बटे क्या हो जाएगा, आर अपॉन साइन थीटा था तो यहाँ पे आ जाएगा साइन थीटा, और नीचे में क्या है भाई, कुछ भी नहीं। अब यहां से मैं लिख सकता हूं पिच के लिए कि जहां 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 क्या कर सकता हूं, जहां से कि कॉस थीटा अब बटे साइन थीटा बराबर मैं लिख सकता हूं एक बटा tan थीटा के, क्या लिख सकता हूं ना। तो मैं cos theta upon sine theta को इस तरह लिखूं तो पिच का जो हमारा सूत्र मिलेगा वो मिलेगा टू पाई आर अपॉन कितना, tan थीटा। आई होप, उम्मीद करता हूं कि आपको पिच वाला चीज आपको समझ में आया होगा। क्लियर है? अगर अच्छा लगे अच्छी बात है, उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। और ये जो पिच है कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ये थोड़ा सा चूड़ी अंतराल पे आप फोकस करिएगा। हमने क्या क्या किया थोड़ा सा एक बार देखा जाए। हमारा जो क्वेश्चन था, एक समान चुंबक क्षेत्र में आवेश पर, यानी या तो आवेश की किसी कोण पर गति, हमने किसी कोण पर इसको क्या किया, गति करवाया। और जब गति करवाया तो हमें देखने को मिला कि इसकी इसके जो गति हो रहे थे वो दो घटकों में हो रही थी, एक बी की दिशा में और एक ये चुंबक क्षेत्र के अभिलंबत हो रही थी। और इसकी जब गति देखी गई तो वो गति इसकी बिल्कुल एक स्प्रिंग की भांति हुई। भी साइन थीटा के कारण ये गोल गोल घूमता गया और भी कॉस थीटा के कारण वो आगे चलता गया, कुछ इस तरह से, और एक स्प्रिंग की तरह इसने गति करी। और इस गति को हमने क्या नाम दिया, कुंडलिनी गति। यानी इसको अगर इंग्लिश की बात करी जाए तो इसको बोलते हैं हेलिकल मोशन। कौन सा मोशन कहा जाए, हेलिकल मोशन। तो हेलिकल मोशन अर्थात कुंडलिनी गति करती है। और हम जब देखते हैं इसके बीच के कि एक चक्कर में ये क्या करता है, तो उसके एक चक्कर को हम बोलते हैं चूड़ी अंतराल। क्या बोलते हैं, चूड़ी अंतराल। तो उम्मीद करता हूं कि आज का टॉपिक बिल्कुल क्लियर हुआ होगा। तो फिर मिलेंगे अगले क्लास में, आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।